हमारे पैरों में ऐसे क्रैक्स ऊते हैं और ऐसे सिच्वेशन में होने के बावजूद भी आदमी साइकल क्यूँ चला रहा है आखिर इसके पीछे क्या और आखिर कैसे एक हातों से ये विक्ती ताली बजा सकता है और इस वीडियो में हम आपको उस आदमी से मिलाने वाले हैं जो आज एक बिलियन एर होता बट उसके एक छोटी सी गलती के वज़े से वो आज कहीं स्टैंड नहीं करता तो आए हैं तो कुछ कमाल के फैक्ट्स आपको जरूर बताएंगे तो चैनल पे बने रही है वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को होते हैं जैसे किसी को पानी से डर लगता है तो किसी को आग से बटके आपने कभी नॉमोफोबिया सुना है इस केस में जो पीडित विक्ति होता है अगर आब उसका फोन पांच या दस मिनिट के लिए ले लेते हो तो वह अजीव अजीव हरकते करने लगता यहां तक कि वह आपको मार भी सकता है और इसी बिमारी को नॉमोफोबिया कहते हैं जो कि अपने फोन से बहुत जादा अटेश्ट लोग होते हैं कई लोगों को प्लेइन में बैठने से भी डर लगता है पर इनसे मिले इनका लाम लिलन बॉयर है और यह कोई आम महिला नहीं है यह एक सूपर वूमन है क्योंकि यह दुनिया के सबसे पहली महिला है जिनोंने प्लेइन के विंक्स पर स्टंट परफॉर्म किया था वो भी बिना किसी सपोर्ट के बिना किसी वायर के अमेजिंग इतनी डेरिंग और दिलेर महरा इनके लिए एक लाइक तो बनता है नमबर एट यूक्रेन में जहां लोग अपने घरों से बाहर निकलने के लिए डर रहें वहीं यह बंदा साइकल से अपने जॉब पर जा रहा है वा से एक विक्ती ने अपने फोन को टॉयलेट में गिराया है वह एक्सिडेंटली हो या जान गुचके बट सर्वे के अनुसार यह टूथ है अगर गुस्से में आकर आपको कोई कुछ बोल देता है तो आप उस बात को अपने दिमाग में बैठा लीजिए गांट बांद कर क् विक्ती गुस्से में आपको कुछ भी बोलता है तो 99 परसेंटेज सच बोलता है तो अगली बार जब भी कोई आप पर गुस्सा करें तो उसकी बातों को दिल पे जरूर लीजिएगा नमबर फाइब एक हाथ से ताली बजाना नियरली इंपॉसिबल चीज है पट हम इंडियन्स के लिए कोई भी चीज इंपॉसिबल नहीं होती यह इंपॉसिबल वर्ट एक्जिशिट नहीं करता है और कुछ इसी प्रकार से इस वेक्ती ने प्रूफ कर दिखाया है जिनका नम अनमोल है और इन्होंने एक हाथ से ताली बजाई है एक मिनिट में 400 बार क्लाइब नमबर फून जिस प्रकार बिटकॉइन होता है ठीक उसी प्रकार एक डॉजी कोईन भी होता है जिसे बिली मारकस ने गलती से इन्मेंट कर दिया था और कुछ साल बाद ही उन्होंने उस डॉजी कोईन को बेच कर एक होंडा सीविक खरिद ली थी बट आज 15 साल बाद उस डॉजी कोईन की कीमत बिलियंज में है तो अगर उस वक्त उन्होंने ये बेच कर होंडा सिविक नहीं ली होती तो आज पूरे होंडा कम्पनी को बाई कर सकते थे क्योंकि डॉजी जैसे यह आज तक पच्छता रहे हैं नॉम्बर त्री आपने पैरों के नीचे इन क्रैक्स को तो जरूर देखा होगा और यह ज़्यादा तर ओल्डेज पीपल में होता है साइंटिस इसके पीछे का रिजन यह बताते हैं उनको यह ज़्यादा तर प्रॉब्लम आती है और वहीं वो लोग जो पानी कम पीते हैं उनको भी यह चीज हो सकती है बट इसका मेंन रेजन है ड्राइ स्किन होना अगर आपने टाइटानिक मूवी देखी होगी तो लास्ट सीन के वक्त आपने एक सीन में यह चीज नोटीज की होगी कि वहाँ पे एक क्लॉक रहता हूँ और उस क्लॉक में दो बचकर 20 मिनट होते हैं और यह एक्जैक्ट वही टाइम है जब ओरिजिनल टाइटानिक डू भी थी मतलब इतने डीटेलिंग में गई थी यह मूवी और इसलिए आज तक लोग इसे इतना प्यार करते हैं नंबर वान इस फोटो को देखिए एक मिनट अब देखिए यह फोटो इतने एक्वरेट टाइम पर क्लिक की गई थी कि एक एगल एक शाक को पकड़ा है और वो एक शाक एक छोटी सी फिश को मतलब अमेजिंग टाइमिंग है ना आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरू कर देना चैनल को सब्सक्राइब करें ना भूला तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में